करण। हेलो! वन्स अगें वेल्कमा वेलकमाइन तुरभ में आ चाहिए वाजिए और दुचेणल एक नरप्लाविशन के बात चेणल थेंक यू के बारे में और थेंक्यू जब हमें कोई बोले तो उसका किस तरीके से उत्तर देना है आज हम उसके reply की वारे में भी बात करें जैसे ही बच्चा वड़ा होता है मम्मी डैडी कहने के तरंत वादी मम्मी डैडी उसको thank you कहना सिखा देते हैं उसको सिखाते हैं बेटा जब हमें कोई हमारी मदद करें तो हमें उसको thank you कहना चाहिए अब जब कोई हमको thank you बोले तो हमें उसको reply भी देना चाहिए यह सारी के सारी चीजे माबाब बच्चे को school जाने से पहले ही सिखा देते हैं लेकिन कब कौन सा thank you कहां बोलना है यह प्रॉपर तरीके से ज़्यादा तर लोगों को नहीं पता होता है किस thank you का क्या जवाब देना है यह भी लोगों को ज़्यादा तर नहीं पता होता है तो तो टुडे आई डिसकस वन वाई वन अल दे पॉइंट्स आज हम एक एकर करके सारे पॉइंटों पर बात करें कि कौन सा thank you कब बोलना चाहिए और किस thank you का क्या reply होना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं thank you होते कितने है भाई thank you होते कितने है उनका जवाब तो बाद में हम दे लेंगे पहले से यह तो जानना है कि thank you होते कितने है तो सबसे पहले क्या है कि हम सुरुआत में सबसे पहले क्या है कोई भी अगर हमारी मदद करता है हम उसको सीरे सीदा बोलते हैं thank you या thanks अब thank you या thanks पहले हम thank you के बारे में बात करते हैं फिर thanks के बारे में बात करें यह हम application लेटर भी लिखते हैं तो भी हम वहाँ पे thanks नहीं के वल thank you लिखते हैं और thank you हमारा formal view में use किया जाता है और thanks हमारा के वल friend circle में ही यह अपने से छोटे के लिए हम use कर सकते हैं अपने से बड़े या पदमे बड़े हैं जो व्यक्ति उनके लिए हम thanks यूज नहीं कर सकते हैं यह informal way है ओके तो यह थे था thank you और thanks अब एक सब्द होता है थेंक्यू सो मच यह thank you का बड़ा बाई है thank you का मतलब है आपका शुक्रिया और thank you so much का है आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत बहुत सुक्रिया ये भी formal way में ही use किया जाता है ये हमसे जो पद में बढ़े हैं या उमर में बढ़े हैं हम उन्हीं लोगों से इसका use कर सकते हैं इसका use करते हैं उके एक होता है thanks a lot Thanks a lot Thanks a lot, thanks का ही मतलब होता है Thanks का ही एक बड़ा वाही है बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्यू सो मच का भी मतलब था, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अंतर ये था, कि हम अपने से बड़े के लिए ही केवल इसको यूज कर सकते थे, थैंक्यू सो मच को केवल अपने से बड़े या पदमें बड़े हैं, उनके लिए यूज करते और thanks a lot thanks a lot का हम अपने friend circle में use करते हैं ये informal भी है thank you so much ये formal भी है thanks a lot ये informal भी है ओके तो ये थी था हमारा thank you so much या thanks a lot अब मैं बात करता हूँ एक होता है no thanks no thank you मल लिजिए आप कोई काम कर रहे हैं अगर कोई आपकी मदद के लिए आता है तो आप उसको कहते हैं नहीं नहीं मैं ये काम कर लूँगा जैसे कि आप अपनी किताबों का बैग उठा रहे है तो सामने वाले अंकल खड़े थे उनको लगा कि ये बैग भारी है लाव मैं इसकी मदद कर देता हूँ तो उन्होंने उसकी मदद के लिए नीचे जुका है वो जुकना चाहा तो वैसे ही सामने वाले व्यक्तिन क्या बोला नो नो थेंक्यू नहीं नहीं धन्यवाद नहीं नहीं सुक्रिया अगर उससे उमर में छोटा होता है तो क्या बोलते थे? No, no, thanks. No, thanks. यानि कि नहीं, नहीं, सुक्रिया. इसका भी मतलब है, no, thanks का मतलब होता है, ये formal way में use किया जाएगा, और no, thanks का मतलब होता है, ये informal way में use किया जाएगा, ये हम अपने से बड़े, ये पद में बड़े ब्यक्ति के लिए use नहीं कर सकते, ओके, तो ये था no, thanks, and no, thank you. ओके, अब हम बात करते, thanks for what? जब हो कहीं है, हम से जैसे, कोई हमको बोलता है, thank you, लेकिन हमको नहीं पता होता है, कि हमने उसकी मदद की है, या नहीं की है, जब हमको तो ये ही पता होता है, कि हमने उसकी मदद की ही नहीं है, तो हमें ये सुक्रिया किस बात का बोलता है, बोल रहा है, तो फिर हम बोलते हैं उसको, thanks for what? अगर सामने वाला जैसे, मैं कहीं जा रहा हूँ, अगर सामने वाला बेक्ति आके, मज़े एकदम बोलता है, thank you, मैं बोलता हूँ, thanks for what? मतलब, सुक्रिया किसलिए? मैंने तो आपकी कोई मदद की नहीं है, फिर सुक्रिया किसलिए? लेकिन जाने अन जाने में, मैंने किसी ना किसी तरीके से, उसकी मदद कर दिये, साइड, इसलिए वो मुझे सुक्रिया बोलता है, बोल रहा है, ओके, तो ये ते था, thank you, एक होता है, I am thankful to you, एक होता है, I am thankful to you, ये क्या है? ये long term के लिए होता है, long term में ये use किया रता है, I am thankful to you, ओके, जैसे कि, आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं, आपकी जॉब नहीं लग रही है, आपके पड़ोस में एक अंकल रहते हैं, उन्होंने क्या किया, आपकी कहीं बात करके, आपको अपनी कंपनी में जॉब दिला दी, तो उन्होंने क्या कि, लोंग टर्म आपकी पूरी लाइफ सिक्यूर कर दी, उसमें आप आराम से उसमें नोकरी करके, अपना जीवने आपका कर सकते हैं, तो आपने उनको क्या बोला, I am thankful to you, I am thankful to you, मैं आपका आभारी हूँ, यान कि, मैं आपका सुक्र गजार हूँ, या फिर जैसे कि, आपका कहीं बिजनिस खुलवा दिया किसी ने, तो आपने क्या बोला उनको, I am thankful to you, ओके, और एक होता हमारा last, thanks God, या thankfully, हम ज़्यादे तर बोलते हैं, thanks God, कोई काम अगर बुरा होते होते, बच जाए, तो क्या, thanks God, जैसे कि, मैं, I.E.S की तैयारी कर रहा हूं, मुझे दो साल हो गए, I.E.S की तैयारी करते करते, मेरा नमबर दो सालों से नहीं आया है, इस साल भी मुझे उमीद है, कि पेपर इतना अच्छा नहीं हुआ, पर भगवान से प्रातना कर रहा हूं, कि प्रभू, इस बार मुझे पास करा देना, परना ना कट जाएगी, तो पेपर आते आते, आपको उमीद नहीं थी, लेकिन जैसे ही रियल्ट है, आप उसमें पास होगे, आपने क्या बहला, thanks God, बच गया, परना बद्धनामी हो जाती, ठीक, इसी प्रकार जैसे आप कई बाइक से जा रहे हैं, जाते आप स्पीड में हैं, वाइक आपकी, लेकिन जैसी अचानक आपने ब्रेक मारी, सामने से एक ट्रक आ गया, तो आपने क्या बहला, thanks God, मैंने बाइक में ब्रेक लगा ली, कि वरना आज तो बस काम खतम था, ये तो थे हमारी thanks, अब उनका reply किस तरीके से करना है, ये भी देखते है, thanks क्या देखिए, हमें thanks छोटा हो या बड़ा, मतलब छोटे या बड़े काम के लिए, अलग अलग thank you बोलना है, जैसे आपने किसी ने आपकी नोकरी लगा दी, फिर भी आपने बोले thanks, ऐसा ने, उसमें I am thankful to you, ये बोलिए, ओके, और जैसे आपसे जो उमर में बड़े हैं, उनसे thank you, आपके हम उमर हैं, उनसे thanks, या फिर उनको उमर में बड़े हैं, आपने, उन्होंने आपके लिए कुछ अच्छा काम कर दिया है, जैसे university में आप काम रुका हुआ था, तो उन्होंने काम करा दिया, आपने क्या बोला thank you so much, क्योंकि आपसे वो पद्वें भी बड़े हैं, उमर में भी बड़े हैं, अगर आपका फ्रेंड्स होता हुआ फ्रेंड अगर आपकी मदद करता है कि जैसे university में ही चलो मान लेता हूं काम नहीं हुआ और उसने उसके किसी अंकल चाचा किसी के बज़े से उसने आपका काम खरा दिया, आपने उससे क्या बोला थैंक्स अलोट क्योंकि वो आपका फ्रेंड था, आपने उसको style भी में बोला है थैंक्स अलोट और लेकिन अंकल को नहीं बोल सकते आपको थैंक्स अलोट उनको आप बोलेंगे थैंक्यू सो मच्छ इसी तरीके से जब कोई आपका बड़ा मदद क आपको कोई बोलता है थैंक्यू तो आपने बोला no thank you, अब बात करते हैं इनकी reply किस तरीके से देने हैं आप देखे, reply क्या है जैसे normal लोग क्या बोलते है थैंक्यू का जबाब, you are welcome, you are welcome, लेकिन क्या है अलग-अलग तरीके से अलग-अलग आंसर देना चाहिए, जैसे आप रास्ते में कहीं जा रहे हैं, जाते टाइम, किसी सामने वाली व्यक्ति का पर्स गर जाता है जमीन पर, या चस्मा नीचे गर जाता, उसके जुखने से पहले आपने उसका पर्स या चस्मा उठा कर उसको बात नहीं, no, thanks, sorry, no problem, उसने बोला, thanks, आपने बोला, no problem, जैसे आप कहीं घर से निकलते हैं, कंपनी की मीटिंग के लिए, आप तयार होके एकदम गाड़ी में बैठते हैं, और गाड़ी में बैठने पर पता लगता है कि आपकी जो office की main file थी, वो आपकी घर पे ये अंदर चूट गई, आपने अपनी sister को बलाया, काता, बोला उसको कि मेरी file अंदर चूट गई है, लाके मुझे दे दो, वो लाके आपको देती है, तो आपने उनको, क्या बोला, thanks, thanks, अब वो thanks का, वो thanks का क्या answer होना चाहिए, आपने उसको thank you so much बोला, क्योंकि दीदी आपकी उम् my pleasure, या फिर it's okay, it's okay, sorry, it's my pleasure, it's okay, it's okay, it's okay से काम चल जागा, चलो, कोई बात नहीं, it's okay, ऐसा ही, जैसे आपकी उसी sister का वर्थडे है, लेकिर घर में कोई arrangement उसको दिखाए नहीं दे रहा, वो मायूसी से घर में चुपचाप से लेटी है, उसना सुचा कि आज मेरा वर्ड सारे के सारे घर में बिल्कुल नॉर्मल थे, साम को भीया कहते हैं कि चलो, गुमने चलना है, जैसे वो गुमने जाते हैं, वो सीधा उनको एक 5 स्टार होटल में लिके जाते हैं, जहां पर पार्टी का पूरा arrangement हुआ होता है, उसकी जो sister थी देख एक तम सौफ दो जाती है, такие, थांक यू सौ मज, थांक यू सो मज, तो आपने क्या बोला, थांक यू सो मच का उतंतर क्या बोला, इस मैं प्लाजर, यह तो मेरा शौब भाग था, कि मैं आपके लिए इतना कर सका, ओके हैं, और ख़कि कभी क्या है, यह जैसे हम रास्ते में गए, और कोई काम हैं कर द उपर नीचे कैसे तो उसको नीचे जाना था लेकिन नीचे जाएगी कैसे तो मैंने इसको बटन दबा के बता दिया ऐसे नीचे जाएगी तो उसने मुझे क्या बोला मैंने कोई पाहर तो नहीं तोड़ दिया यह बने एक बटन दबाया और उसको बता दिया यह है उसने बोला थैंक्स, मैंने बोला mention not, उसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं mention not, यह हम strangers के साथ भी बोल सकते हैं, लिकिन इसका क्या है हम अपने से बड़े से नहीं बोल सकते हैं, अपने से बड़े से कभी नहीं बोल सकते हैं, मैंसर नॉट अब ऐक सब दोर बोलते हैं, कोई बोले thank you हम बोलते हैं anytime और ज़्याद तर हम यह अपने customer या family के साथ बोलते हैं, और customer जब हमको जैसे thank you बोलता है तो हम उसका thank you को जवाब क्या देते हैं thank you का जवाब भी देते हैं I am happy to help I am happy to help I am happy to help जब customer हमसे कोई मदद के लिए बोलता है तो मैं हम उसकी मदद कर देते हैं और फिर reply में हमें thanks बोलता है फिर उसका जवा हम किस तरीके से वो देते हैं थैंक यू का जवा हम किस तरीके से देते हैं I am happy to help ओके तो ये थे कोछ थैंक यू और उनके reply ओके अगर आपको पसंद आए तो दिल से like करिए और comment box मैं हमें जरूर बताई कि कैसा लगा और share करते रहे प्लीज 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 करते रहे सब्सक्राइब तो बिलकुल भी न भूलें सब्सक्राइब करने के बाद bell icon जबाना तो बिलकुल नह भूला तब तक क्योंकि रोज आने वाली वीडियो की notification आपको बिलकुल टाइम पर मिल जा तब तक कि लेड़े कर बाद चाओ